Hello everyone, welcome to our channel. आज का वीडियो मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है आप सभी की डिमांड पर। आप सभी की मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट देखने को मिल रही थी कि हमारी फ़िटिंग की सिलाई सीधी नहीं आती है, और फिटिंग की सिलाई अगर सीधी नहीं आती तो ज़ाहिर सी बात है कि आपकी जो फिटिंग है वो भी अच्छी नहीं आती होगी, क्योंकि बलून सा बन जाता है, फुग्गा बन जाता है सेंटर में जब हमारी फ़िटिंग की सिलाई सीधी नहीं आती है तो। तो उसके पीछे बहुत सारे रीज़न्स होते हैं जिससे हमारी फ़िटिंग की सिलाई जो है सीधी नहीं बन पाती है, थोड़ी सी तिरछी जाती है स्लीव्स की साइड। तो चलिए इन सभी कारणों को जानते हैं कि क्या-क्या कारण है जिसके कारण आपकी जो फिटिंग की सिलाई है वो सीधी नहीं आ रही है। वीडियो थोड़ी बड़ी ज़रूर होगी लेकिन नॉलेजेबल है, इसलिए आप पूरा कंप्लीट देखिएगा, आप सभी के डिमांड पर ये वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे बड़ा और मेन कारण जो होता है इसके अंदर वो होता है टक्स का मार्जिन ना लेना। जब आप टक्स का मार्जिन नहीं लेते हैं और तिरछी लाइन कमर की तरफ बना देते हैं तभी आपकी जो फिटिंग की सिलाई होती है वो प्रॉपर नहीं आती है। तो हमेशा जब भी आप सिलाई मार्जिन लें तो आपको टक्स का मार्जिन ज़रूर कमर की तरफ ऐड करना है, हमेशा करना ही है एक इंच। तो देखिए इसके लिए आप जब भी चेस्ट का निशान लगाते हैं तो उसका फोर्थ पार्ट करते हैं, जैसे मेरा थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट नाइन आया, प्लस मैंने इसमें डेढ़ इंच हमारा मार्जिन ले लिया सिलाई का, ठीक है, तो मेरा साढ़े दस हो गया। अब हम कमर के लिए निशान लगाएंगे, तो कमर में हमें सीधा ही लगाना चाहिए, उसका मैं आपको कारण बताती हूँ। देखिए मेरी कमर बत्तीस है तो बत्तीस का फोर्थ पार्ट होगा हमारा आठ इंच, तो मैंने यहाँ पर आठ इंच पर निशान लगा दिया है। अब इसके बाद में डेढ़ इंच हमारा सिलाई मार्जिन हो जाएगा, तो मैं साढ़े नौ पर लगा देती हूँ। अब एक इंच हमें इसमें टक्स का लेना होता है, इसीलिए आपको इस निशान को सीने और कमर में बराबर ले लेना है। देखिए एक इंच का हमारा कमर में डाट आता है, इसीलिए हमें यहाँ तिरछा नहीं लेना चाहिए। और तिरछा लेते भी हैं हम कभी-कभी, किस कंडीशन में लेते हैं वो भी मैं इस वीडियो में आगे बताऊंगी, आप कंप्लीट देखिएगा, ठीक है। तो जब भी कमर में और सीने के डिफरेंस को आपको समझना है, देखिए यहाँ पर एक इंच का फ़र्क आ रहा था और वो एक इंच हमें टक्स के लिए ऐड करना ही करना था, और अगर आप यहाँ पर ऐड नहीं करेंगे तो यहाँ पर आपका साइड में हो जाएगी कमर का कपड़ा, तो तिरछी सिलाई आएगी, तो आप ध्यान रखें। अब दूसरा जो कारण होता है वो होता है कि आपका जो बाजू होती है उसमें आप फ्रंट में बैक में सिलाई मार्जिन कम ज़्यादा ले लेते हैं, जैसे कि बाजू में आपने कितना लिया, फ्रंट पार्ट में कितना लिया, बैक पार्ट में कितना लिया, तो आपको सिलाई मार्जिन सभी जगह एक जैसा लेना है। आप जितना फ्रंट पार्ट में ले रहे हैं इतना ही बैक पार्ट में लीजिए। देखिए मेरा सभी तरफ यहाँ पर डेढ़ डेढ़ इंच मार्जिन है, तो मैंने स्लीव में भी डेढ़ इंच मार्जिन लिया, स्लीव की बॉटम में भी डेढ़ इंच मार्जिन लिया, तो सभी जगह आपको एक जैसा मार्जिन लेना है। अब बढ़ते हैं तीसरे रीज़न की तरफ, वो होता है कि सीने और कमर में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है किसी किसी कस्टमर के, तो भी ऐसी दिक्कत आती है। अब देखिए मान लेते हैं बत्तीस सीने का है, यहाँ पर बत्तीस सीने का चौथा हिस्सा कितना आया, आठ इंच आया, अब कमर देखते हैं, क्या होता है कि जब फ़र्क ना के बराबर होता है तो भी ये दिक्कत आती है। अब यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच मार्जिन ऐड कर दिया। अब कमर जो होती है, कई कस्टमर का ऐसा देखा गया है कि बहुत कम डिफरेंस होता है। तो यहाँ पर हमारी तीस कमर है और बत्तीस सीना है। तीस कमर का फोर्थ पार्ट साढ़े सात आया हमारा। तो देखिए फ़र्क कितना कम है सीने और कमर में, ना के बराबर फ़र्क है, है ना। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि टक्स का हमें मार्जिन ऐड भी करना पड़ता है। देखिए यहाँ पर सीने और कमर में आधा इंच का ही फ़र्क आ रहा है, तो टक्स के लिए आधा इंच तो हमें मिल रहा है, लेकिन आधा इंच हमें और प्लस करना पड़ेगा। अगर हम प्लस नहीं करेंगे तो भी हमारा जो कपड़ा है वो थोड़ा सा कम होगा और उधर की तरफ जाएगा कमर की साइड, तो भी हमारी सिलाई ठीक से नहीं आएगी। तो यहाँ पर हमें सीने से ज़्यादा कमर को लेना पड़ेगा, आधा इंच ज़्यादा। क्यों लेना पड़ेगा ये आप समझ ही गए। बत्तीस सीने का था तो आठ आया हमारा, प्लस हमने मार्जिन डेढ़ इंच ऐड किया। अब यहाँ पर साढ़े सात था, हमने मार्जिन ऐड किया तो भी हमारा इक्वल नहीं हो रहा था। अब बढ़ते हैं अगले कारण की तरफ। तो ये है कि कमर का बहुत ज़्यादा पतला होना। बहुत ज़्यादा अगर आपकी कमर पतली है तो भी आपको कुछ चेंजेस करने होते हैं। जैसे मैंने कहा था ना, अब यहाँ पर हम मान लेते हैं बत्तीस हमारा सीना है और कमर आपकी छब्बीस है। ऐसा भी होता है, ऐसे भी कई कस्टमर हमारे पास आते हैं। तो छब्बीस कमर का फोर्थ पार्ट कर लीजिए, है ना। तो हमारी छब्बीस कमर का हम फोर्थ पार्ट करेंगे तो यहाँ पर हमारा आएगा साढ़े छः, ठीक है, छः चौक चौबीस और यहाँ पर हमारा आ गया। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो सीने और कमर में कितना फ़र्क है, है ना। तो ऐसी कंडीशन में आपको तिरछा कटिंग करना होता है, बाकी में आपको तिरछा कटिंग नहीं करना है। तो जब मैंने कहा था ना कि तिरछा कटिंग किस कंडीशन में आपको करना है, तो इस कंडीशन में आप तिरछी कटिंग कर सकते हैं, क्योंकि आपको निकालना ही होगा, सीने कमर में फ़र्क ज़्यादा है। टक्स का ऐड कर लीजिए कमर में और यहाँ पर आप तिरछी कटिंग कर दीजिए। तो ऐसी कंडीशन में आप तिरछी कटिंग कर सकते हैं, बाकी में आपको नहीं करना है। तो आई होप आप मेरी बात को समझ रहे होंगे। अब हम देखते हैं नेक्स्ट रीज़न। तो ये होता है कि जब हम आर्म होल में गोलाई जो होती है उसे नीचे नहीं उतारते हैं तो भी ये दिक्कत आती है। देखिए ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। जब भी मैं आपको वीडियो बनाती हूँ तो बताती हूँ कि आप ये थोड़ा सा नीचे की तरफ उतारिए, आधा इंच नहीं पर थोड़ा सा, आधे से आधा भी उतार दीजिए। आधा इंच बहुत हैवी साइज़ में उतारा जाता है, लेकिन छोटा साइज़ है तो आप आधा से आधा लेकर इस तरीके से शेप दे दीजिए। तो इससे ना बहुत सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। एक तो बगल में झोल भी नहीं आएगा और फिटिंग की सिलाई भी सीधी आने वाली है। तो आप एक बार ये तरीका आजमाई कर ज़रूर देखिएगा, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट रीज़न क्या है जिससे हमारी फिटिंग की सिलाई सीधी नहीं आती। तो वो होता है, ये भी एक मेन पॉइंट है, आर्म होल और बाजू की गोलाई में डिफरेंस आना, ये एक बहुत बड़ा कारण होता है इसका। एक तो टक्स वाला और एक ये रीज़न बहुत मेन होते हैं। तो इस तरीके से पहले हमें यहाँ पर ब्लाउज़ का आर्म होल नाप लेना है कि कितना आ रहा है। यहाँ पर आधा इंच हम ऊपर की साइड यहाँ पर शोल्डर की सिलाई के लिए छोड़ देंगे। तो मेरा आ रहा है साढ़े सात। उधर मैंने शोल्डर की सिलाई का ज़रा सा छोड़ा है, देखिए जितना सिलाई में ऊपर जाएगा ना, और उधर मैंने मार्जिन भी हमारा डेढ़ इंच छोड़ दिया है और नापा तो मेरा साढ़े सात इंच आ रहा है। अब हमें इतना ही स्लीव्स में भी नाप कर देखना है कि हमारा स्लीव्स में कितना आ रहा है, ठीक है। देखिए इधर मैंने मार्जिन को आप देख लीजिए, मैंने मार्जिन उधर छोड़ा हुआ है, ये देखिए डेढ़ इंच, और इधर ऊपर शोल्डर की तरफ भी आधे से थोड़ा कम छोड़ा हुआ है। अब ये मैंने बाजू ले ली है और अब इस बाजू का आर्म होल हम मेज़र करेंगे। तो इधर भी हम मार्जिन को छोड़कर नापेंगे इस तरीके से। और एक तरीका मैंने बताया है बाजू कटिंग करने का ब्लाउज़ को रखकर, तो वो आप ज़रूर देखिएगा, उससे आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने नाप कर देखा तो मेरा बराबर आ रहा है, ठीक है, साढ़े सात ही आ रहा है, एक दो पॉइंट का फ़र्क आए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चलेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने बाजू का राउंड नापा तो मेरा साढ़े सात आ रहा है। अगर आपका कम ज़्यादा आ रहा है तो आप छटाई कर कर उससे बराबर कर लीजिए, क्योंकि ये भी एक रीज़न होता है कि आपकी जो फिटिंग की सिलाई है वो सीधी नहीं आती है, है ना। इस बात का आप ध्यान रखें। थोड़ा बहुत बाजू अगर छोटी है एक दो पॉइंट तो कोई दिक्कत नहीं है, चल जाती है, है ना। इस बात का आप ध्यान रखना। अब देखते हैं नेक्स्ट रीज़न जिसकी वजह से अब नहीं आती फिटिंग की सिलाई, तो बाजू में गोलाई परफेक्ट ना देना, ये भी एक रीज़न है। जब आप बाजू में सही से गोलाई नहीं देंगे ना तो भी आपका सलसा बनेगा और सिलाई सीधी नहीं आएगी। अब हम ब्लाउज़ पर फिटिंग की सिलाई लगाकर देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने हुक की साइड की पट्टी ली हुई है, इधर से ही आपको हमेशा नापना है और ये मैंने फोर लेयर्स में ले लिया है, फोर फोल्ड करके रख लिया है। अब हम हमारा इंच टेप लेंगे और उससे नापेंगे तो हमारा चेस्ट जो है थर्टी सिक्स है, तो थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट हमारा नाइन इंच था। तो इस तरीके से हुक की पट्टी की साइड रखकर मैं नाइन इंच पर एक निशान लगा दूंगी जो कि हमारा एग्जैक्ट है, और बाकी जो बचा है वो हमारा मार्जिन है, तो हमें सिलाई लगा देना है एग्जैक्ट फिटिंग की नाइन इंच पर। ये देखिए मेरा टू इंच मार्जिन आ रहा है जो कि मैंने कटिंग के टाइम लिया था। ओके, तो अब हम यहाँ से नीचे तक सीधी लाइन बना देंगे जो कि सीधी सीधी ही रहेगी। इसीलिए मैंने कहा कि आप जो मार्जिन है वो सभी जगह एक जैसा लीजिए। अब स्लीव्स में बॉटम में भी हमने दो दो इंच का मार्जिन लिया, तो मैं स्लीव्स के यहाँ भी रखकर दो इंच पर निशान लगा दूंगी। सभी जगह मार्जिन आपका इक्वल होना चाहिए तो आपकी सिलाई बिल्कुल परफेक्ट सीधी आएगी। तो यहाँ पर इस दो इंच की लाइन को मैं इस तरीके से सिलाई स्लीव्स तक सीधा मिला लूँगी। अब हम यहाँ पर इस तरीके से रखकर सिलाई लगा देंगे। अगर आप गुम सिलाई सीखना चाहते हैं तो मैं वो भी सिखा दूंगी। और कमर पट्टी आप पहले भी लगा सकते हैं, बाद में भी लगा सकते हैं।
तो यहाँ पर आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप चाहें तो पहले कमर पट्टी लगा लीजिए। तो इस तरीके से मैंने फिटिंग की सिलाई लगा दी है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये हमारी फिटिंग की सिलाई लग गई है। इसी तरीके से आपको दोनों साइड फिटिंग लगा लेना है। नॉर्मली हमारी सिलाई बिल्कुल सीधी आई है, आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल भी तिरछी नहीं आई है। तो आप भी मेरे तरीके को फॉलो कीजिए और इन कुछ टिप्स को ध्यान में रखिए तो आपकी फिटिंग की सिलाई बिल्कुल सीधी आने वाली है। तो आई होप आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया है ना तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड।